नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by SANDEEP में। दोस्तों, शिक्षक भर्ती 2019 की तैयारी के क्रम में आज हम पढ़ेंगे शिक्षण कौशल का पहला वीडियो। तो दोस्तों, इसमें क्या है, शिक्षण कौशल के मैंने कम से कम तीन वीडियो बनाए हैं। उन तीन वीडियो में ही शिक्षण कौशल को हम कंप्लीट करेंगे, क्योंकि छोटे-छोटे टॉपिक हैं, उनको दो-दो टॉपिक मैंने एक-एक वीडियो में रखा हुआ है। तो आज हम पहला टॉपिक पढ़ेंगे जिसमें दो टॉपिक को मैंने कवर किया हुआ है आज के वीडियो में। ठीक है दोस्तों, तो आज हम पढ़ेंगे शिक्षण कौशल। सबसे पहले दोस्तों आपसे निवेदन है कि जो लोग चैनल पर नए हैं उन लोगों से निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर ले और घंटे का निशान जरूर दबा दे ताकि आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। शिक्षण कौशल क्या है? शिक्षण कौशल वह समस्त क्रियाएं हैं जो विषय वस्तु को विद्यार्थियों द्वारा अधिगम की दृष्टि से रुचिकर, सरल तथा बोधगम्य बनाता है। मतलब क्या है, शिक्षण कौशल एक ऐसा तरीका है, एक ऐसा कौशल है जिससे क्या है कि अगर हम उस तरीके से पढ़ाएं तो छात्र रुचिपूर्वक सीखें। जो पाठ आप पढ़ा रहे हैं, जिस कौशल से पढ़ा रहे हैं, जिस तरीके से पढ़ा रहे हैं, उस तरीके से जो छात्र हैं वो आसानी से उस पाठ को सीख सकें। इसी को कहते हैं शिक्षण कौशल। जैसे कोई टीचर होता है, बहुत अच्छा सिखा लेता है तो उसका कौशल बहुत अच्छा है। अगर अपनी बात छात्रों को समझा नहीं पा रहा है तो उसका जो शिक्षण कौशल है वो अच्छा नहीं है। यही होता है शिक्षण कौशल। शिक्षण कौशल कैसे आप अपनी बात को छात्रों को बता रहे हैं, किस तरीके से बता रहे हैं, कितना प्रभावी है, यही होता है शिक्षण कौशल। ठीक है, उम्मीद करता हूँ शिक्षण कौशल तो समझ गए होंगे। परिभाषा देख लेते हैं शिक्षण कौशल की। बीके पासी की परिभाषा, शिक्षण कौशल का तात्पर्य संबंधित शिक्षण क्रियाओं तथा व्यवहारों के संपादन से है जो छात्रों को सीखने के लिए सुगमता प्रदान करने के उद्देश्य में किए जाते हैं। ये बीके पासी की मशहूर, यही एक परिभाषा अत्यंत मशहूर है। ठीक है, और दोस्तों अब हम अगर जानें कि शिक्षण कौशल के प्रकार कितने होते हैं, तो दोस्तों शिक्षण कौशल के करीबन एनसीईआरटी ने जो माने हैं वो हैं लगभग चौदह प्रकार माने हैं लगभग, लेकिन जो मुख्य हैं वो छः सात हैं, उन्हीं को ही हम अध्ययन करेंगे, वही अधिकतर किताबों में दिए हुए हैं, उन्हीं का हम अध्ययन करेंगे। तो आज के इस वीडियो में हम दो शिक्षण कौशल का अध्ययन करेंगे, पहला पुनर्बलन कौशल और उद्दीपन परिवर्तन कौशल। इनको अच्छे से हम समझ लेंगे तो ये दोनों, इनसे संबंधित कोई भी प्रश्न आएगा तो आप आसानी से कर लेंगे।
तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। पुनर्बलन कौशल क्या है? शिक्षक द्वारा पूछे गए प्रश्न का जवाब देने पर छात्र की प्रशंसा करने, पुरस्कृत करने अथवा अन्य किसी रूप में उसे मान्यता प्रदान करने तथा बढ़ावा देने को ही पुनर्बलन कहते हैं। दोस्तों मतलब क्या है इसका? इसका मतलब है कि जैसे मान लीजिए आप कक्षा में पढ़ा रहे हैं, आपने कोई प्रश्न किया, ठीक है, कि इसका उत्तर बताना है, तो उसमें से कई बच्चे होते हैं कि हाथ उठाते हैं कि हाँ सर मुझे आता है, हाँ मैडम मुझे आता है, या कोई बोलता है कि नहीं मुझे, मतलब बोलता नहीं है फिर भी वो थोड़ा हाथ नीचे कर लेता है, छुपा छुपा सा रहता है कि कहीं उससे ना पूछ लिया जाए। तो क्या करना है, अब मान लीजिए जो बच्चा जिसने हाथ उठाया उससे आपने पूछा, उसने सही उत्तर दे दिया, आपने उसको प्रशंसा कर दी सबके सामने, तो दोस्तों ये उसका पुनर्बलन है। इससे क्या होगा, छात्र और ज़्यादा शक्तिशाली होगा कि अगर मुझसे कुछ भी पूछा जाएगा तो मैं तुरंत बताऊंगा। तो ये क्या हुआ, उसको पुनर्बलन मिल गया। अगर उसी जगह किसी छात्र को नहीं आता, आपने उसको खड़ा कर दिया और वो बोलेगा मुझे नहीं आता, तो आप उसको क्या कीजिए, आप उसको प्रश्न का उत्तर बता दीजिए और उससे बोलिए कि थोड़ा कक्षा में ध्यान से देखे ताकि उसको भी ये प्रश्न समझ में आ जाए। तो ये क्या, ये ये भी पुनर्बलन है। जिसने नहीं बताया उसको भी आपने समझा दिया, उसका उत्तर बता दिया, तो वो भी उसको जो उसकी जो क्षमता होगी सीखने की वो बढ़ेगी कि वो देखेगा कि देखिए मेरे पूरे क्लास में मैं बता नहीं पाया, तो उसकी जो इच्छा शक्ति होगी वो बढ़ेगी कि मुझे भी सीखना चाहिए। तो दोस्तों यही होता है पुनर्बलन कौशल, ठीक है, पुनर्बलन कौशल। तो दोस्तों क्या है, इसके देखिए इसके जो प्रकार हैं, सबसे पहले परिभाषा देख लीजिए पुनर्बलन की। स्किनर ने क्या परिभाषा दी है, पुनर्बलन वह स्थिति जो छात्र की प्रतिक्रिया में वृद्धि करती है। जो छात्र जो भी प्रतिक्रिया दे रहा है, नकारात्मक या सकारात्मक, मान लीजिए किसी से प्रश्न पूछा और उसने कुछ भी उत्तर दिया तो उसकी प्रतिक्रिया में वृद्धि होती है। जैसे हम अगर उसको दंड दें या उसकी प्रशंसा करें तो वो उसकी प्रतिक्रिया में वृद्धि होती है। आगे देखिए एनसीटीआरटी के एनसीईआरटी के एक दल ने अध्ययन में पाया कि शिक्षक तथा सहपाठी द्वारा यदि शिक्षण के मध्य पुनर्बलन हो जाए तो दोनों ही लगभग समान रूप से प्रभावशाली होते हैं। ये एनसीईआरटी का एक दल ने अध्ययन किया था। पुनर्बलन के प्रकार देख लीजिए, धनात्मक, सकारात्मक, ऋणात्मक या नकारात्मक, ठीक है। धनात्मक जैसे मान लीजिए आपने छात्र की प्रशंसा कर दी या पुरस्कार कर दिया या सबके सामने पीठ थपथपा दी, ठीक है।
तो ये धनात्मक है। या मान लीजिए आपने, उसने कोई जवाब दिया, आपने मुस्कुरा दिया, सिर हिला के उसको स्वीकार कर लिया कि हाँ ठीक है, ये धनात्मक है। और ऋणात्मक क्या है? उसको नकार देना, उसको दंड देना, उसको आंख दिखाना या उसको मार देना, हाथ हाथ उठा देना उसके ऊपर, तो ये होते हैं नकारात्मक। ये तो समझ गए। और देखिए इन दोनों ही प्रकार के पुनर्बलन के दो दो रूप हो सकते हैं, शाब्दिक और अशाब्दिक। शाब्दिक मतलब हमने मान लीजिए उसको कुछ प्रशंसा में दो शब्द कह दिए या डांट दिया उसको, तो वो हो गया शाब्दिक। अशाब्दिक क्या होगा? मान लीजिए आपने उसको मुस्कुरा दिया कि हाँ ठीक है भाई तुमने सही उत्तर दिया है, तो वो हो गया अशाब्दिक। या उसको आंख दिखा दी या हाथ उसके ऊपर उठा दिया, तो ये है अशाब्दिक, जिसमें मुंह से शब्द न निकले और पुनर्बलन भी छात्र को मिल जाए, वो होते हैं अशाब्दिक। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अगला क्या है? उद्दीपन परिवर्तन कौशल। शिक्षण को सफल बनाने हेतु छात्रों का ध्यान आकर्षित करने हेतु तथा ध्यान को पाठ में लगाए रखने के लिए शिक्षक अपने व्यवहार में जानबूझकर परिवर्तन लाता है, इसे ही उद्दीपन परिवर्तन कौशल कहा जाता है। दोस्तों क्या है, देखिए जैसे मान लीजिए जो टीचर है वो क्लास में पढ़ा रहा है और अब एक लाइन से पढ़ाता चला जाता है, पढ़ाता चला रहा है, तो क्या होता है कि छात्र ऊबने लगते हैं। तो शिक्षक जो होता है वो अपनी जो कार्यशैली में पढ़ाने के स्टाइल में थोड़ा सा परिवर्तन लाता है। मान लीजिए अब वो पाठ पढ़ा रहा है तो उसने क्या किया, मान लीजिए अब वो पाठ पढ़ा रहा है, रेलगाड़ी का पाठ पढ़ा रहा है, तो रेलगाड़ी का उसने छोटा सा चित्र बनाने लगा, मतलब पढ़ाते पढ़ाते उस पर चित्र बनाने लगा, तो छात्रों के प्रति उत्सुकता बढ़ जाती कि अरे अब सर ये क्या कर रहे हैं। तो क्या होता है कि छात्रों का ध्यान उसकी तरफ चला जाता है। यही होता है उद्दीपन परिवर्तन कौशल, मतलब करते करते कुछ भी चेंज कर देना, अपने जो व्यवहार है उसमें परिवर्तन ला देना, यही होता है उद्दीपन परिवर्तन कौशल। जैसे मान लीजिए पढ़ा रहे हैं तो श्याम पट पर कुछ लिखने लगे, ठीक है, या फिर छात्रों के बीच जाकर कुछ प्रश्न पूछने लगे, अपना हाव भाव चेहरे का बदल दिया, ये सब होता है उद्दीपन परिवर्तन कौशल। मतलब कुछ पढ़ाते समय कुछ भी चेंजेस लाना उद्दीपन परिवर्तन कौशल कहा जाता है। देखिए उद्दीपन परिवर्तन कौशल के घटक क्या क्या हैं? शरीर संचालन, हाव भाव, स्वर में आरोह अवरोह, केंद्रीयकरण, अंतःक्रिया शैली में परिवर्तन, विराम, छात्रों की शारीरिक सहभागिता, दृश्य श्रव्य क्रम परिवर्तन। दोस्तों ये है क्या, जल्दी से समझ लेते हैं। शरीर संचालन क्या होता है? मान लीजिए जैसे टीचर पढ़ा रहा है तो क्या करते हैं, शरीर टीचर पढ़ा रहा है, अब पढ़ाते पढ़ाते छात्र जो उसकी बात सुनना है वो बोर हो रहा है, तो क्या करते हैं, थोड़ा इधर उधर टहल टहल के पढ़ाने लगते हैं। जैसे एक जगह खड़े हैं तो दूसरी जगह चले गए, ठीक है, या फिर एक जगह खड़े हैं तो दूसरी जगह जाके श्यामपट्ट पर कुछ लिखने लगे। तो शरीर का, शिक्षक के शरीर का संचालन होता है, तो इससे क्या होता है, छात्रों का ध्यान आकर्षित होता है शिक्षक की तरफ। ये होता है शरीर संचालन। हाव भाव क्या होता है, शिक्षक को पाठ्य वस्तु को पढ़ाते समय अपने हाव भाव बदलने रहे। जैसे कि मान लीजिए कोई कोई टॉपिक, कोई लाइन में दुख आ गया तो चेहरे पर दुख का भाव आना चाहिए। अगर खुशी की बात आ गई टॉपिक में तो चेहरे पर खुशी का भाव झलकना चाहिए, ठीक है। स्वर में आरोह अवरोह, जैसे टीचर पढ़ा रहा है कुछ, ठीक है, तो करना क्या है, जैसे कोई मेन टॉपिक आ गया, कुछ किसी बात पर जोर देकर, मतलब किसी ज़्यादा समझाना है उसको, तो उस जो शब्द है उसको थोड़ा जोर से बोलना है। जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ कि तीसरा टॉपिक है स्वर में आरोह अवरोह। तो देखिए मैंने स्वर में आरोह अवरोह थोड़ा तेज, थोड़ा जोर लगाकर बोला, मतलब ये मेन चीज़ है। तो स्वर में आरोह अवरोह होना चाहिए शिक्षक के पाठ पढ़ाते हुए। केंद्रीकरण क्या है, केंद्रीकरण छात्र का जो होता है ना, जैसे कोई टॉपिक पढ़ा रहे हैं आप, छात्र का फोकस उसी तरफ होना है। अगर मान लीजिए वो इधर उधर देख रहा है तो आप क्या कहेंगे, चलिए आप अपने किताब की तरफ ध्यान दीजिए, मतलब जिस चीज़ पर हम पढ़ा रहे हैं उसकी तरफ फोकस कराना छात्र को केंद्रीकरण कहलाता है। अंतःक्रिया शैली में परिवर्तन, ये क्या है, अंतःक्रिया मान लीजिए दो लोग आपस में चर्चा कर रहे हैं, किसी भी बिंदु को लेकर चर्चा कर रहे हैं, तो क्या होता है कि तीसरे को सम्मिलित कर देना या कोई और टॉपिक दे देना छात्रों को, वही होता है अंतःक्रिया शैली में परिवर्तन। छठा पॉइंट क्या है, विराम। मान लीजिए शिक्षक बोलते बोलते रुक जाता है, जैसे टॉपिक पढ़ा रहा है और बोलते बोलते अचानक रुक जाएगा, तो क्या होगा, छात्रों के ध्यान उसकी ओर आकर्षित होता है, ठीक है, कि अरे सर रुक क्यों गए। तो इसी तरह चेंजेस लाते रहने चाहिए। आगे देखिए, छात्रों की शारीरिक सहभागिता। मान लीजिए आप कोई पोएम पढ़ा रहे हैं तो अच्छी लगी तो चलो सब लोग तालियां बजाओ, तो ये छात्र की शारीरिक सहभागिता है। या खड़े हो जाओ, छात्र खड़े हो गए, तो इसमें क्या छात्रों की शारीरिक सहभागिता भी आ रही है। दृश्य श्रव्य क्रम में परिवर्तन, मान लीजिए आप पढ़ा रहे हैं कुछ, तो संबंधित आपने उसी से संबंधित आपने उसका क्या है चार्ट दिखा दिया, मॉडल दिखा दिया, ठीक है, तो ये होता है दृश्य। मान लीजिए आप कुछ दिखा रहे हैं तो उसके बारे में पता बताने लगे तो श्रव्य हो गया, मतलब दृश्य के साथ साथ श्रव्य परिवर्तन हो गया। मान लीजिए आप कुछ सुना रहे हैं बच्चों को, पाठ पढ़ा रहे हैं, तो उसी पाठ से संबंधित आपने कोई मॉडल दिखा दिया तो वो दृश्य हो गया। तो क्या क्रम परिवर्तन हो गया दोनों में। तो यही होता है उद्दीपन परिवर्तन, मतलब जो काम आप कर रहे हैं उसमें चेंजेस लाना उद्दीपन परिवर्तन कौशल के अंतर्गत आता है। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में नहीं आया तो प्लीज़ वीडियो को दोबारा ज़रूर देखिए। दोस्तों आज का जो विशेष प्रश्न है वो देख लीजिए। पाठ पढ़ाते समय अचानक संबंधित चित्र बनाने लगना किस शिक्षण कौशल का उदाहरण है? इस प्रश्न का सही उत्तर नीचे कमेंट बॉक्स में दे दीजिए दोस्तों। और शिक्षक भर्ती 2019 के लिए अति महत्वपूर्ण वीडियोस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है मैंने, उन्हें आप जरूर देखिए ताकि आपकी तैयारी और मजबूत हो सके। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटे का निशान जरूर दबा दीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिल जाए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।